अस्राइब लेकम स्टुडेंट्स आप लोग ठीक ठाक होंगे आज हम लोग जो टॉपिक डिस्क्स करेंगे वह जी कि क्या श्रॉक्चर है और क्या उसका फॉंक्षन है इस तरीके से अपने वह फॉंक्षर को मेंटेंड रखती है और क्या फॉंक्शन को पांप करते है हमारी बॉडी का 20-25% प्रोटीन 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 पर ही मुझनित है क्या वह एक्स्टर सेलुलर स्पेसिस के अंदर मुझूद होती है जो कि हमारी बॉडी के तमाम टिशू को एक उसरे के साथ लिंक रखती है इसको हम लोग कॉनेक्टिव टिशू के जिनाम से भी जहना हो जानते हैं जितनी भी आपके बॉडी के अंदर यह दिक हैं आपस में लेक टेंडन सें लिगामिंट सें यह उनके साथ आसूसियेटीट है क्यों अपी जो प्रोटीनिकाओंवार्टिव बनाने के यह आपस में बनाने के अब्लेटिक्स मिनाने के के बना हैं आपके ब्लड टिशू के अंदर आपकी जो ब्लड वैसल हैं जी आईटी के अंदर घर्ज यह कि जितनी भी बॉड़ी की कॉनेक्टिव पॉस्टिंस हैं उनके अंदर कॉलेजन तो अगर कॉलेजन प्रोटीन जो है वो लिंकेज क्रियेट नहीं करेगी तो हमारी ब यहां पर आप लोग को घर्ण ब्लाओ स्टाइए में नहीं लाइस कर में प्रोटीन की ट्रोच के लिंदे ट्रीन वाइसलिक्ат को डिसकेस किया था तो इसमें जो है नुख में वह थीन आलपा चैंज हैं और जहां आप लोग जो है नोज्ज़ एक्र तेञ उनने ग्रीन क्र सब्सक्राइब करें तो इस स्ट्रॉक्चर को अगर हम लोग देखें तो यह लोग वह लेकिन काफी स्टिफ फॉर्म में काफी वह स्ट्रॉंग किसम का एक स्ट्रॉक्चर बिना रहे हैं कॉलिजन प्रोटीन स्ट्रॉक्राइब करें तकरीपन जो है वह 25 से भी ज्यादा जो है वह वारेजन प्रोटीन की टाइप हमारी बॉडी के अंदर अब यह 25 की जो इसकी टाइप से वह मुश्टमिल तो इन ही टीन आलफा चेंज के अपर होती हैं लेकिन इनके अंदर जो लिंकेजिज हैं या इन तकरीबन हर एक अमाइन टाइप टू हमारे पास वह फारी जिसके अंदर टाइप वन तो चींजर आलफा वन की होती है और एक चेंज है वह आलफा टू की होती है इनके नंबर से आपने कंविज नहीं नहीं की तो यह बारे में लगा अगर हम इस यहां पर कि सीक्वर्स के बारे में अंदाजा लगाएं कि कौन से ऐसे यह बारे में जादा पाए जाते हैं को उसमें ग्लाइसेन पायाता है और एक्स वाई के नाम सर्य है इसको डिनोट करते हैं अचारी यह एक्स है ना जो हो इसको इस यह पर हो सकते हैं इस वाई पोजिशन के उपर हो सकता है और हमारे पास जो है ना वह गलाइसीन प्रोलीन और है इस प्रोलीन या हाई रॉक्सी लाइसीन का जो एक ट्रिपल रिपीटिंग यूनट है वो देखने को मिलता है इस प्रोलेजन प्रोटीन के अंदर सो हम लोग यह कह सकते हैं कि जो यह जो आलफा चेंज है यह एक्लिय मैं अप्लिय ट्राइब रिपाइड यह तीन यूनट जो हम बार-बार प्रोटींग हो रहे हैं गलाइसीन ग्रोलीन एंड तो अगर हम लोग इसके ट्रिपल हैलिकल स्क्षर के हवाले से बात करें तो इसकी जो साइड चेंज है जो रेजिडियूज है जो पैप्टाइड बॉंड्स के इलावा जो हमारे पास अमाइनोसिट के जो अलकाइल ग्रुप से जो आप इसके नाम से जाने के यहां पर वह आर ग्रुप्स तो है वह आउटसाइड इस हैलिकल स्टुक्चर जो है वह प्रोजेक्ट हुए होते हैं वह आउटसाइड इसलिए होते हैं ताके यह दूसरी इडिडिड मोजूद जो जो अग्रेजन की दूसरी रैजिडूज उनके साथ हैं यहां ना हीड्री बांट बनाकर दो फाइबर्स को आपस में तो हैंना वह जूडने का काम कर सके हैं सो इह जो है ना वह त्रिपल हैलिकल स्ट्ट्ट्चर जो है वह इसका बहुत इंपोर्टन है इन फस्ट ऐन दिफरंट लिए वह स्ट्रोंगली जोडे रखने बदें तो आपस में इस्ट्रॉंगी जो है वह इंटरेक्ट करके जोड सकते हैं दो इपरेंट फाइबर्स को एक दूसरे के साथ तो यही उनकी जो है ना वो स्ट्रेंग्ट का जो है वो बेसिक फामूला है और यह हाइड्रॉक्सी जो बोडिफिकेशन है यह उनकी ट्रास्ट ट्रांसलेशन के बाद में वाक्या होता है यानि कि जब यह अमाइनो एसर्ड की पॉली पैप्टाइड चेन या प्राइमरी सीक्वेस्ट बन रहा होता है उस ताइम के उपर यह प्रोलीन हाइड्रक्सी फॉर्म के अंदर नहीं इंकॉर्परेट होता है बलके यह एक नॉर्मल प्रोटीन प्रोलीन के तोर पर यह प्रोटीन मोडिफिकेशिन के इस उस पेड़ियों को कि भॉष्टोर प्रोटीन होती है यह पर यह करत क्षपर करते हैं यह एक्चुली जया वो इसके conversion के लिए actually hydroxylating enzymes की required होती है दो hydroxylating enzymes involved होते हैं prolyl hydroxylase ऐसी तरीके से lysyl hydroxylase यह hydroxylase क्या करते हैं, यह हमारे पास चीज है, और यह ना नॉर्मल है, नॉर्मल क्रेप्टाइड है जो के अभी translation के बाद वह सामने आईे इसके साथ अगर आप प्रोलीन का रैजीरियो देखने तो वहां पर फोई हाइड्रॉक्षिल गूप अटेश नहीं है अब यह जो हाइड्रॉक्षीलाइड एजिस है यह हाइड्रॉक्षीलाइड एजिस को जो है वह तीन रिक्वाइड होती है पेसिक कंपोनेंट्स जिनके बगार यह रियक्षिन वह कंप्लीट नहीं कर सकते हैं नंबर वन मॉलेकुलर ऑक्सीजन नंबर टू जो है वह आयरन जो कि इनके अंदर एक्ट करता है आजे को फैक्टर के तोड़ पे और तीसरी चीज होती है इनके इनके इक रिडूसिंग एजेंट जो के यहां पर जो ह अब यह रियक्षिन को परफॉर्म करने के लिए आप लोगों को क्लियर कट नजर आ रहे है कि स्कॉर्बी केस्ट जो है ना वह बहुत हैं अगर किसी परसन के इंदर स्कॉर्बी केसट की डेफिशेंसी हो जाती है तो उस डेफिशेंसी की वज़ा से यह जो खोली हाइड्र अगर यह थीक तरीके से फंक्षिन परफॉर्म नहीं कर पाएंगे मतलब यह कि हाइड्रॉक्सीलेशन नहीं करवा पाएंगे तो अल्टिमेटली जो है उस अलफा चेंग की वज़ा से जो है ना वह साथ या उस दूसरे मॉलीक्यूर के साथ जो हो है वह वह बांड नहीं ब बनेंगे तो कॉलजन फाइबर जो है ना वो ठीक तरीके से क्रॉस लिंकिंग नहीं बना पाएगा दूसरी फाइबर के साथ इसकी वज़ा से ओवराल जो उसकी स्टेंग्ध है फाइबर की वह वीक हो जाएगी और अगर यह वीक हो जाएगी तो हमारी बॉड़ी की जो नह पर ज़िए जो हमारे गम्स है वह वाइटिश हो जाते हैं ब्लीड करते रहते हैं उनकी होल्डिंग कापसिती जो है वह वह लॉस हो जाती है जितना से हमारी जो स्किन के उपर है वो डिफर्ण तरह कि नर रैशी नजर आना शुरू हो जाते हैं यह वैसे भी स्कर्वीना भ अगर ब्लॉड वैसल्स से बाहर निकलना शुरू करतेगा और अल्टिमेटी हमारी स्किन के ऊपर इस तरह के रैशिस पढ़ना शुरू हो जाएंगे तो यह स्कर्वी की जो है वह कुछ शुम्टम्स में से एक है जो के मेजर ली वाइटमेंट सी की डेफिशेंसी के लावा कुछ और भी डिजीजिस हैं जो के associated हैं with collagen जिसमें हमारे पास बहुत ज्यादा रोल जो प्ले करती हैं वह है जी mutations के 22 जीन्स हैं जो के 12 टाइप्स की जो है 12 common types की collagen proteins को जो है वह encode कर रहे हैं और उन में तकरीपन 1000 से ज्यादा mutations जो है वो identify हो सकती है कोई एक आदे माइन वेसेट भी आपको पता है कि protein के structure और ultimately उसके function को जो है वो totally disturb करके रख सकती है so इस तरह से different genes जो है उनकी mutations जो है वो बड़े सवीर किसम की diseases को जो है na cause करते हैं जिसमें से हमारे पास दो है जी Aller-Danvers syndrome और शी तरह से osteogenesis imperfecta OI syndrome जो है वो हमारे पास है जिसको हम लोग आज डिसकस करते हैं अच्छा जी EDS जो है हमारे पास ये enzyme जिसमें Lysyl hydroxylase deficiency या pro collagen peptidase deficiency की वड़ा से जो हो सकता है जो के actually mutation के result में होता है amino acid के sequences के अंदर जिसमें हमारे पास जो है जो है वो collagen type 1, collagen type 3 and 5 सफर करती है जो हमें बहुत ज्यादा देखने को मिलता है जिसमें blood vessels involved होती है उसमें type 3 जो है वो बहुत ज्यादा common है अच्छा जी Aller-Danvers syndrome के अंदर क्या होता है कि स्किन का collagen और इसी तरीके से bones जो है वो काफी हद तक जो है वो flexible हो जाती है So next time अगर कोई person आपके साथ के सामने इस तरह की कोई different tricks करके आपको जो है वो बताने की कोशिश करें कि वो बहुत ही जो है वो genius किसम के तो उसे बता दें कि उसे disease है So second disease जो इसके साथ associated है वो जी वो है जी osteogenesis imperfecta जो के brittle bone syndrome के नाम से भी जाने जाती है इसमें brittle bone इसलिए कहते है क्योंके जो bones है वो बड़ी ही असानी के साथ जो है वो तूट जाती है हमने पहले भी पढ़ा कि collagen ही है जो bones को compiled form में compact form में जो है वो जोड़े रखता है अगर collagen ठीक से produce नहीं होरी तो obviously bones जो है वो तूट सकती है इसके अंदर जो है ना वो सबसे common जो हमें symptoms देखने को मिलता है वो है जी hamp back appearance जिसमें हमारे पास जो read की हड़ी है वो bend हो जाती है उसके अपने ही body weight की वजा से यह जो है ना वो बहुत ही common disease है यह common symptom है जो हमें देखने को मिल रहा है इसकी दो major types है एक है जी type 1 जिसको हम लोग जो है वो टारडा के नाम से भी जानते हैं इसमें होता ही है कि alpha 1 और alpha 2 chain की जो है ना वो production काफी हद तक रुख जाते हैं और यह हमें early infancy के case में ही fractures देखने को मिल जाते हैं अगर उस person के जो है ना वो ultrasound के अंदर यह diagnose ना हो तो already fancy के अंदर ही जो ना वहां में इसकी bones जो है वो bandit form में या broken form में जो है वो देखने को मिलते हैं हाइपोपलेसिया कहते है कि उनके जो alveolize है जो lungs के अंदर बनने हैं वही ठीक तरीके से और completely नहीं बन पाते जो और infancy के अंदर यह ना warm के अंदर ही जो है ना मुटेशन हो सकती है इस case में होता क्या है कि यह जो mutation है ना वह glycine के residue को किसी bulky side chain वाले amino acid से ना replace कर देती है अब आपको जब हम लोग उने amino acid का introduction पढ़ रहा था तो उसमें हम लोग उने देखी थी के हर amino acid के साथ कुछ R group था और वह R group वह vary कर रहा था Glycine सबसे चोटा amino acid है ठीक है और अगर हां आप इस चोटे से amino acid को निकाल कर उसकी जगह पर कोई heavy amino acid replace कर देंगे तो obviously उसने वह triple helical structure बनाना है ठीक है वह helical configuration जो है वह attain नहीं हो पाएगी और अगर वह structure ठीक से maintain नहीं हो पाएगी तो obviously वह function भी ठीक से perform नहीं कर पाएगे और इस case में हमें यहां पर आपको यह एक x-ray की नज़र आ रही है और जिसमें आपको नज़र आ रहा है कि बेबी की fetus condition के अंदर ही जो है वह bones ब्रेक हो चुकी है और वह completely जो है वह survive नहीं कर पाएगा इस condition में सो यह एक काफी जो है ना वह severe condition है हमारे पास और यह भी collagen की अंदर mutations होने की विजा से हो रही है thank you so much for watching please like this video and subscribe this channel thank you so much